C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ।
ये है अध्याय पाँच। पाँच दशमलव तीन दशमलव एक एक विभिन्नता के साथ दंड। आइए साठ विद्यार्थियों द्वारा गठित टेस्ट में प्राप्त किए गए अंकों के वर्गीकृत बारंबारता बंटन पर पुनः विचार करें। सारणी पाँच दशमलव चार। सारणी पाँच दशमलव चार। यहाँ पर दो स्तंभ दिए गए हैं। पहला स्तंभ है वर्ग अंतराल, दूसरा स्तंभ है बारंबारता। शून्य से दस, दो, दस से बीस, दस, बीस से तीस, इक्कीस, तीस से चालीस, उन्नीस, चालीस से पचास, सात, पचास से साठ, एक, योग साठ। पृष्ठ संख्या उनासी। उपरोक्त को संलग्न आलेख के रूप में निरूपित करके प्रदर्शित किया जाता है। आकृति पाँच दशमलव एक। आकृति पाँच दशमलव एक। यहाँ पर एक दंड आलेख बना हुआ है। बाईं ओर विद्यार्थियों की संख्या लिखी है जो शून्य से बाईस तक जाती है। नीचे की ओर विद्यार्थियों के प्राप्तांक लिखे हैं जो शून्य से साठ तक जाते हैं। शून्य से दस के बीच में दो विद्यार्थी हैं, दस से बीस के बीच में दस, बीस से तीस के बीच में इक्कीस, तीस से चालीस के बीच में उन्नीस, चालीस से पचास के बीच में सात और पचास से साठ के बीच में एक। क्या यह आलेख उन दंड आलेखों से किसी रूप में भिन्न है जो आपने कक्षा सात में खींचे थे? ध्यान कीजिए कि यहाँ हमने क्षैतिज अक्षर पर प्रेक्षणों के समूहों अर्थात वर्ग अंतरालों को निरूपित किया है। दंड की लंबाई वर्ग अंतराल की बारंबारता दर्शाती है। साथ ही यहाँ दंडों के बीच में कोई रिक्तता नहीं है, क्योंकि वर्ग अंतरालों के बीच में कोई रिक्तता नहीं है। आंकड़ों का इस प्रकार का आलेखीय निरूपण एक आयत चित्र या हिस्टोग्राम कहलाता है। निम्नलिखित आलेख एक अन्य आयत चित्र है।
आकृति पाँच दशमलव दो, एक स्कूल के 25 अध्यापकों की आयु। इसमें बाईं ओर अध्यापकों की संख्या दी गई है जो एक से सात तक है। नीचे की ओर आयु वर्षों में 20 से 50 तक है। 20 से 25 के बीच में चार, 25 से 30 के बीच में पाँच, 30 से 35 के बीच में छह, 35 से 40 के बीच में तीन, 40 से 45 के बीच में दो, 45 से 50 के बीच में पाँच। समान आयु वाले दंड जिनके बीच में कोई रिक्तता नहीं है। दंड की लंबाई एक विशिष्ट समूह या वर्ग में आने वाले प्रेक्षणों की संख्या दर्शाती है और यही उस वर्ग की बारंबारता है। परिसर को समान अंतरालों में इस स्थिति में पाँच वर्ष के विभाजित किया गया है। टेढ़ी मेढ़ी रेखा क्षैतिज अक्ष के अनुदिश यह दर्शाने के लिए प्रयोग की गई है कि हम शून्य से बीस तक की संख्याएँ प्रदर्शित नहीं कर रहे हैं। इस आयत चित्र के दंडों से हम निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। एक, कितने अध्यापकों की आयु 45 वर्ष या उससे अधिक है, परंतु 50 वर्ष से कम है? दो, 35 वर्ष से कम आयु वाले अध्यापकों की संख्या कितनी है? पृष्ठ संख्या 80। प्रयास कीजिए। एक, आयत चित्र आकृति पाँच दशमलव तीन को देखिए और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आकृति पाँच दशमलव एक। बाईं ओर कक्षा सात की लड़कियों की संख्या लिखी गई है, जो शून्य से सात तक जाती है। नीचे की ओर ऊंचाई सेंटीमीटर में लिखी है, जो 125 से 160 तक जाती है। शून्य से 125 के बीच में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा खिंची है। 125 से 130 के बीच का दंड एक दर्शाता है। 130 से 135 के बीच का दंड दो, 135 से 140 के बीच का दंड तीन, 140 से 145 के बीच का दंड सात, 145 से 150 के बीच का दंड चार, 150 से 155 के बीच का दंड दो, 155 से 160 के बीच का दंड एक दर्शाता है।
एक, इस आयतचित्र द्वारा क्या सूचना दी जा रही है? दो, किस वर्ग में अधिकतम लड़कियाँ हैं? तीन, कितनी लड़कियों की लंबाई 145 सेंटीमीटर या उससे अधिक है? चार, यदि हम लड़कियों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में विभाजित करें तो प्रत्येक में कितनी लड़कियाँ होंगी? 150 सेंटीमीटर या उससे अधिक, समूह ए। 140 सेंटीमीटर या उससे अधिक, परंतु 150 सेंटीमीटर से कम, समूह बी। 140 सेंटीमीटर से कम, समूह सी। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक। एक, निम्नलिखित में से किन आंकड़ों को दर्शाने के लिए आप एक आयत चित्र का प्रयोग करेंगे? ए, एक डाकिये के थैले में विभिन्न क्षेत्रों के पत्रों की संख्या। बी, किसी खेलकूद प्रतियोगिता में प्रत्याशियों की ऊंचाइयाँ। सी, पाँच कंपनियों द्वारा निर्मित कैसेटों की संख्या। डी, किसी स्टेशन पर प्रातः सात बजे से साय सात बजे तक रेलगाड़ियों से जाने वाले यात्रियों की संख्या। प्रत्येक के लिए कारण भी दीजिए। दो, किसी विभागीय स्टोर पर खरीदारी करने आए व्यक्तियों को इस प्रकार अंकित किया जाता है। पुरुष एम, महिला डब्ल्यू, लड़का बी या लड़की जी। निम्नलिखित सूची उन खरीदारों को दर्शाती है जो प्रातःकाल पहले घंटे में आए हैं। पृष्ठ संख्या इक्यासी। W W W G B W W M G G M M W W W W G B M W B G G M W W M M W W W M W B W G M W W W W G W M M W W M W G W M G W M M B G G W. मिलान चिन्हों का प्रयोग करते हुए एक बारंबारता बंटन सारणी बनाइए। इसे प्रदर्शित करने के लिए एक दंड आलेख खींचिए। तीन, किसी फैक्ट्री के तीस श्रमिकों की साप्ताहिक मजदूरी रुपयों में निम्नलिखित है।
830, 835, 890, 810, 835, 836, आठ सौ उनहत्तर, आठ सौ पैंतालीस, आठ सौ अट्ठानवे, आठ सौ नब्बे, आठ सौ बीस, आठ सौ साठ, आठ सौ बत्तीस, आठ सौ तैंतीस, आठ सौ पचपन, आठ सौ पैंतालीस, आठ सौ चार, आठ सौ आठ, आठ सौ बारह, आठ सौ चालीस, आठ सौ पिचासी, आठ सौ पैंतीस, आठ सौ पैंतीस, आठ सौ छत्तीस, आठ सौ अठहत्तर, आठ सौ चालीस, आठ सौ अड़सठ, आठ सौ नब्बे, आठ सौ छः, आठ सौ चालीस। मिलान चिन्हों का प्रयोग करते हुए अंतरालों 800 से 810, 810 से 820 इत्यादि वाली एक बारंबारता सारणी बनाइए। चार, प्रश्न तीन में दिए आंकड़ों से प्राप्त सारणी के लिए एक आयत चित्र बनाइए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, किस समूह में श्रमिकों की संख्या सबसे अधिक है? दो, कितने श्रमिक रुपए 850 या उससे अधिक अर्जित करते हैं? तीन, कितने श्रमिक रुपए 850 से कम अर्जित करते हैं? पाँच, अवकाश के दिनों में एक विशिष्ट कक्षा के विद्यार्थियों द्वारा प्रतिदिन टेलीविज़न या टीवी देखने के समय घंटों में दिए हुए आलेख में दर्शाए गए हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, अधिकतम विद्यार्थियों ने कितने घंटों तक टीवी देखा? दो, चार घंटों से कम समय तक कितने विद्यार्थियों ने टीवी देखा? तीन, कितने विद्यार्थियों ने टीवी देखने में पाँच घंटे से अधिक का समय व्यतीत किया? यहाँ पर बाईं ओर विद्यार्थियों की संख्या लिखी गई है, जो शून्य से बत्तीस तक जाती है। नीचे की ओर प्रतिदिन देखे गए टीवी के घंटे लिखे गए हैं। एक से दो घंटे, चार विद्यार्थी। दो से तीन घंटे, आठ विद्यार्थी। तीन से चार घंटे, बाईस विद्यार्थी। चार से पाँच घंटे, बत्तीस विद्यार्थी। पाँच से छह घंटे, आठ विद्यार्थी। छह से सात घंटे, छह विद्यार्थी। पृष्ठ संख्या बयासी। पाँच दशमलव चार वृत्त आलेख या पाई चार्ट।
क्या आपके सम्मुख कभी वृत्तीय रूप में निरूपित आंकड़े प्रस्तुत हुए हैं, जैसे आकृति पाँच दशमलव चार में दर्शाए गए हैं? आकृति पाँच दशमलव चार, एक। एक दिन में एक बच्चे द्वारा व्यतीत किया गया समय। यहाँ पर एक वृत्त बना है, जिसे पाँच भागों में विभाजित किया गया है। सोना आठ घंटे, स्कूल छह घंटे, खेल तीन घंटे, अन्य तीन घंटे, गृह कार्य चार घंटे। दो, एक कस्बे में व्यक्तियों के आयु समूह। यहाँ पर एक वृत्त बना है जिसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। पंद्रह से साठ वर्ष पचास हजार, शून्य से चौदह वर्ष तीस हजार, साठ वर्ष या उससे अधिक बीस हजार। ये निरूपण वृत्त आलेख या सर्कल ग्राफ्स कहलाते हैं। एक वृत्त आलेख एक संपूर्ण या होल और उसके भागों में संबंध दर्शाता है। यहाँ संपूर्ण वृत्त को त्रिज्य खंडों या सेक्टर्स में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक त्रिज्य खंड का साइज़ या आमाप उसके द्वारा निरूपित क्रियाकलाप या सूचना के समानुपाती होता है। उदाहरणार्थ, उपरोक्त आलेख में सोने की क्रिया में व्यतीत किए गए घंटों में त्रिज्यीय खंड का अनुपातिक भाग बराबर है सोने के घंटों की संख्या बटा संपूर्ण दिन बराबर है आठ घंटे बटा चौबीस घंटे बराबर है एक बटा तीन। इसीलिए इस त्रिज्य खंड को पूरे वृत्त के एक बटा तीनवें भाग के रूप में खींचा गया है। इसी प्रकार स्कूल में व्यतीत किए गए घंटों के त्रिज्य खंड का आनुपातिक भाग बराबर है स्कूल के घंटों की संख्या बटा संपूर्ण दिन बराबर है छह घंटे बटा चौबीस घंटे बराबर है एक बटा चार। इसीलिए इस त्रिज्य खंड को वृत्त के एक बटा चार भाग के रूप में खींचा गया है। इसी प्रकार अन्य त्रिज्य खंडों के माप ज्ञात किए जा सकते हैं। सभी क्रियाकलापों की भिन्नों को जोड़िए। क्या आपको योग एक प्राप्त होता है? वृत्त आलेख पाई चार्ट या पाई चार्ट भी कहलाता है।
पृष्ठ संख्या तिरासी। प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित पाई चार्टों में से प्रत्येक आकृति पाँच दशमलव पाँच आपकी कक्षा के बारे में एक भिन्न प्रकार की सूचना देता है। इनमें से प्रत्येक सूचना को निरूपित करने वाला वृत्त का भाग ज्ञात कीजिए। एक, लड़कियाँ या लड़के। यहाँ वृत्त को दो भागों में बांटा गया है, लड़कियाँ 50 प्रतिशत, लड़के 50 प्रतिशत। दो, स्कूल के लिए परिवहन। यहाँ वृत्त को तीन भागों में बांटा गया है, पैदल 40 प्रतिशत, बस या कार 40 प्रतिशत, साइकिल 20 प्रतिशत। तीन, यहाँ पर वृत्त को दो भागों में बांटा गया है, घृणा 15 प्रतिशत और शेष भाग प्यार। दो, दिए हुए पाई चार्ट आकृति पाँच दशमलव छह के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आकृति पाँच दशमलव छह, यहाँ पर एक वृत्त बना है जिसे चार हिस्सों में बांटा गया है। सबसे बड़ा हिस्सा है मनोरंजन 50 प्रतिशत, उसके बाद ज्ञानप्रद 10 प्रतिशत, समाचार 15 प्रतिशत, खेल 25 प्रतिशत। एक, किस प्रकार के कार्यक्रम सबसे अधिक देखे जाते हैं? दो, किन दो प्रकार के कार्यक्रमों को देखने वालों की कुल संख्या खेलों के कार्यक्रमों को देखने वालों की संख्या के बराबर है? पाँच दशमलव चार दशमलव एक, पाई चार्टों का खींचना। किसी स्कूल के विद्यार्थियों द्वारा पसंद किए जाने वाली आइसक्रीमों की महक या स्वाद प्रतिशतों में नीचे दिए गए हैं। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो स्तंभ हैं। पहला स्तंभ है महक, दूसरा स्तंभ है महकों को पसंद करने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत। चॉकलेट 50 प्रतिशत, वनीला 25 प्रतिशत, अन्य प्रकार 25 प्रतिशत। आइए इन आंकड़ों को एक पाई चार्ट के रूप में निरूपित करें।
वृत्त के केंद्र पर पूरा कोण 360 डिग्री है। त्रिज्यीय खंडों के केंद्रीय कोण या सेंट्रल एंगल्स 360 डिग्री के भाग या कोई भिन्न होंगे। हम त्रिज्यीय खंडों के केंद्रीय कोणों को ज्ञात करने के लिए एक सारणी बनाएँगे। सारणी पाँच दशमलव पाँच, सारणी पाँच दशमलव पाँच। इस सारणी में चार स्तंभ हैं। महक, महकों को पसंद करने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत, संपूर्ण का भाग 360 डिग्री का भाग। पहली पंक्ति, चॉकलेट 50 प्रतिशत, पचास बटा सौ बराबर है एक बटा दो। तीन सौ साठ डिग्री का एक बटा दो बराबर है एक सौ अस्सी डिग्री। पंक्ति दो, वेनिला पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस बटा सौ बराबर है एक बटा चार, तीन सौ साठ डिग्री का एक बटा चार बराबर है नब्बे डिग्री। पंक्ति तीन, अन्य प्रकार पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस बटा सौ बराबर है एक बटा चार, तीन सौ साठ डिग्री का एक बटा चार बराबर है नब्बे डिग्री। एक, किसी सुविधाजनक त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, इसका केंद्र O और एक त्रिज्या OA अंकित कीजिए। यहाँ पर एक चित्र ऐसा ही दर्शाता है। दो, चॉकलेट के त्रिज्य खंड का कोण 180 डिग्री है। चांदे का प्रयोग करके कोण AOB बराबर है 180 डिग्री खींचिए। यहाँ पर एक चित्र ऐसा ही दर्शाता है। तीन, बचे हुए त्रिज्य खंडों को भी इसी प्रकार अंकित करते रहिए। यहाँ पर एक वृत्त बना है जिसे तीन हिस्सों में बांटा गया है। चॉकलेट, वेनिला जो कि 90 डिग्री के कोण की सहायता से बना है, और अन्य स्वाद। उदाहरण एक, संलग्न पाई चार्ट आकृति पाँच दशमलव सात एक महीने में एक परिवार के विभिन्न मदों में व्यय और उसकी बचत प्रतिशतों में को दर्शाता है। एक, किस मद में व्यय सबसे अधिक है? दो, किस मद पर हुआ व्यय परिवार की कुल बचत के बराबर है?
तीन, यदि परिवार की मासिक बचत तीन हज़ार है तो कपड़ों पर हुआ मासिक व्यय क्या है? आकृति पाँच दशमलव सात, यहाँ पर एक वृत्त बना है, जिसे कई भागों में विभाजित किया गया है। भोजन 25 प्रतिशत, कपड़े 10 प्रतिशत, बचत 15 प्रतिशत, अन्य 20 प्रतिशत, परिवहन 5 प्रतिशत, मकान किराया 10 प्रतिशत, बच्चों की शिक्षा 15 प्रतिशत। हल एक, भोजन पर व्यय सबसे अधिक है। दो, बच्चों की शिक्षा पर हुआ व्यय पंद्रह प्रतिशत परिवार की कुल बचत के बराबर है। तीन, पंद्रह प्रतिशत निरूपित करता है रुपए तीन हज़ार। पृष्ठ संख्या पिचासी। अतः दस प्रतिशत निरूपित करता है रुपए तीन हज़ार बटा पंद्रह गुणा दस बराबर है रुपए दो हज़ार। उदाहरण दो, एक विशेष दिन किसी बेकरी की दुकान में हुई विभिन्न वस्तुओं की बिक्री रुपयों में नीचे दी गई है। सामान्य ब्रेड 320, फ्रूट ब्रेड 80, केक और पेस्ट्री 160, बिस्कुट 120, अन्य 40, कुल 720। इन आंकड़ों के लिए एक पाई चार्ट खींचिए। हल। हम प्रत्येक त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण ज्ञात करते हैं। यहाँ कुल बिक्री रुपए 720 है। इससे हमें निम्नलिखित सारणी प्राप्त होती है। इस सारणी में चार स्तंभ हैं। वस्तु, बिक्री रुपए में, संपूर्ण का भाग, केंद्रीय कोण। पहली पंक्ति, सामान्य ब्रेड 320 320 बटा 720 बराबर है चार बटा नौ, चार बटा नौ गुणा 360 डिग्री बराबर है 160 डिग्री। पंक्ति दो, बिस्कुट 120 120 बटा 720 बराबर है एक बटा छः, एक बटा छः गुणा 360 डिग्री बराबर है 60 डिग्री।
पंक्ति तीन, केक और पेस्ट्री 160 160 बटा 720 बराबर है दो बटा नौ दो बटा नौ गुणा 360 डिग्री बराबर है 80 डिग्री। पंक्ति चार, फ्रूट ब्रेड 80 अस्सी बटा सात सौ बीस बराबर है एक बटा नौ, एक बटा नौ गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर है चालीस डिग्री। पंक्ति पाँच, अन्य चालीस चालीस बटा सात सौ बीस बराबर है एक बटा अट्ठारह, एक बटा अट्ठारह गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर है बीस डिग्री। उपरोक्त का प्रयोग करके अब हम पाई चार्ट बनाते हैं। आकृति पाँच दशमलव आठ। आकृति पाँच दशमलव आठ। इसमें वृत्त को पाँच भागों में विभाजित किया गया है। सामान्य ब्रेड 160 डिग्री, बिस्कुट 60 डिग्री, केक और पेस्ट्री 80 डिग्री, फ्रूट ब्रेड 40 डिग्री, अन्य 20 डिग्री। प्रयास कीजिए, नीचे दिए आंकड़ों के लिए एक पाई चार्ट खींचिए। एक बच्चे द्वारा एक दिन में व्यतीत किया गया समय इस प्रकार है। सोना आठ घंटे, स्कूल छह घंटे, गृह कार्य चार घंटे, खेल चार घंटे, अन्य दो घंटे। पृष्ठ संख्या छियासी। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। निम्नलिखित आंकड़ों को दर्शाने के लिए किस प्रकार का आलेख उपयुक्त रहेगा? एक, किसी राज्य के खाद्यान्न का उत्पादन। यहाँ पर दो पंक्तियाँ दी गई हैं। पहली पंक्ति में वर्ष लिखे हैं, दूसरी पंक्ति में उत्पादन लाख टनों में लिखा है। 2001 60, 2002 50, 2003 70, 2004 55, 2005 80, 2006 पिचासी। दो, व्यक्तियों के एक समूह के भोजन की पसंद।
यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो स्तंभ दिए गए हैं। पहला स्तंभ मनपसंद भोजन, दूसरा स्तंभ व्यक्तियों की संख्या। उत्तर भारतीय तीस, दक्षिण भारतीय चालीस, चाइनीज पच्चीस, अन्य पच्चीस, योग एक सौ बीस। तीन, किसी फैक्ट्री के श्रमिकों के एक समूह की दैनिक आय। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो स्तंभ हैं। पहला स्तंभ दैनिक आय रुपए में, दूसरा स्तंभ श्रमिकों की संख्या एक फैक्ट्री में। पचहत्तर से सौ, पैंतालीस, सौ से एक सौ पच्चीस, पैंतीस, एक सौ पच्चीस से एक सौ पचास, पचपन, एक सौ पचास से एक सौ पिछहत्तर, तीस, एक सौ पिछहत्तर से दो सौ, पचास, दो सौ से दो सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस से दो सौ पचास, एक सौ चालीस, योग चार सौ अस्सी।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.